नमस्कार, द पब्लिक में आपका स्वागत। उत्तर प्रदेश में हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव, अब इस चुनाव के बाद सरकार बन चुकी है, सरकार अपने फॉर्म में आ चुकी है। जो चीज़ें चुनाव में जिन चीज़ों की बातें बार बार हो रही थी, सरकार अपने उन कामों में लग गई है। वहीं चुनाव के खत्म होने के महीनों बीत जाने के बाद भी Samajwadi Party और उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav की मुश्किलें घटती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। विधानसभा चुनाव में पार्टी ने पूरी दावेदारी के साथ चुनाव लड़ा था। पार्टी को पूरी उम्मीद थी कि इस बार Samajwadi Party की सरकार उत्तर प्रदेश में बनेगी। जो इसके चलते उसके ओम प्रकाश राजभर की सुबह सपा और जयंत चौधरी की राष्ट्रीय लोकदल के साथ Samajwadi Party गठबंधन करके चुनाव लड़ी थी, पर जो चुनाव के नतीजे आए उसने चौंका दिया। अब उसके बाद Akhilesh Yadav, हालांकि अभी उन्होंने अपने जीत और हार की समीक्षा की बात वो नहीं करते हैं, समीक्षा करने की बात वो बार बार कहते हैं कि जब चुनाव आयोग उनको बूथवार रिपोर्ट दे देगा तब वो अपने हार की समीक्षा करेंगे। बहरहाल मुश्किलें उनकी नहीं घट रही हैं, मुश्किलों की बात करेंगे, पर उसके पहले जरा कल Mulayam Singh Yadav के साथ Akhilesh Yadav मैनपुरी पहुंचे थे। वहां उन्होंने Samajwadi Party के कार्यकर्ताओं के साथ बातचीत की थी। वहां Samajwadi Party के कार्यकर्ताओं के साथ उन्होंने बातचीत की, उनका मोटिवेशन किया, उनको नए सिरे से आ, मैदान में आने की बात कही और आ, कुल मिला के ये था कि वो नए जोश के साथ कार्यकर्ताओं को लोगों के बीच में जाने की बात कर रहे हैं। इसके अलावा वो ये चाहते हैं कि जैसे ही चुनाव आयोग उनको बूथवार रिपोर्ट दे देगा वो जीत हार की समीक्षा कर लेंगे। समीक्षा करने के बाद फिर वो और बड़े सिरे से ये सारी चीज़ें करने के बाद बड़े सिरे से लोगों के बीच में जाने की बात Akhilesh Yadav बार बार कह रहे हैं। हालांकि Akhilesh Yadav ने कल ये भी स्पष्ट किया कि Samajwadi Party अच्छा चुनाव लड़ी थी, लोगों का सपोर्ट भी मिला, Samajwadi Party का वोट परसेंटेज बढ़ा, आ, सीटें बढ़ी, एक सौ ग्यारह सीटें आई और हालांकि भारतीय जनता पार्टी और Samajwadi Party के बीच सीधी टक्कर की बात भी उन्होंने कही। इस उस समय पर तमाम अलग अलग चीज़ें भी उन्होंने उन, उस समय वो बोले थे, Shivpal Yadav को लेकर के भी बातचीत हुई थी। ये सब बातें आगे हम आपको बताते जाएंगे। Akhilesh Yadav की मुश्किलें ऐसे बढ़ी हैं कि Samajwadi Party के एक नेता ने आज फिर Samajwadi Party से अपना इस्तीफा दे दिया है। जो आरोप आजम खान को लेकर के उनके पीआरओ ने Akhilesh Yadav पर लगाए थे, उन्हीं आरोपों के तहत ही Samajwadi Party के इस नेता ने इस्तीफा दिया है। सुल्तानपुर के Samajwadi Party के नेता हैं Qasim Raine नाम है इनका। Qasim Raine ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया, ये कहते हुए कि AkhileshYadav जो Samajwadi Party के राष्ट्र राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो मुसलमानों की मुसलमानों की स्थिति और दशा को लेकर के चिंता नहीं करते, वो जो मुसलमानों पर अत्याचार हो रहे हैं उसको लेकर के वो एक शब्द भी बोलने को तैयार नहीं है। इसके लिए उन्होंने कहा कि आजम खान का पूरा परिवार जेल में भेज दिया गया, तब भी AkhileshYadav के मुंह से एक शब्द नहीं निकला। Nahid Hasan को जेल भेज दिया गया, तब भी AkhileshYadav ने कुछ नहीं बोला। अ, अभी जो Sahizal Islam का petrol pump गिराया गया, तब भी उन्होंने इसका विरोध नहीं किया। इन सारे मामलों का हवाला देते हुए फिलहाल राइन ने Samajwadi Party से इस्तीफा दे दिया। अब AkhileshYadav की जो मुश्किलें हैं, Samajwadi Party के का जो कोर वोटर है मुस्लिम समुदाय और यादव सम, यादव जाति के जो वोटर है उनको कोर वोटर माना जाता है। मुस्लिम समुदाय के बड़े नेता के तौर पर आजम खान का चेहरा उत्तर प्रदेश में माना जाता है। ये माना जाता है कि आजम खान की बदौलत ही बड़ी संख्या में मुस्लिम Samajwadi Party के से वर्तमान समय में जुड़े हुए हैं। हालांकि उसका सबसे बड़ा Samajwadi Party में मुस्लिमों का जुड़ने का सबसे बड़ा कारण Mulayam Singh Yadav हैं। बहरहाल अब आजम खान चूंकि लंबे समय से जेल में है, जौहर विश्वविद्यालय के को लेकर के आजम खान को जेल भेजा गया था। उनके बेटे Abdullah Azam जो हैं वो भी जेल में हैं। उनके ऊपर आरोप लगा था कि उन्होंने चुनाव में जानकारी छुपाई और अपनी उम्र को लेकर के उन्होंने गलत जानकारी दी, इसको लेकर के मामला चला था। और फिलहाल आजम खान भी जेल में, वो भी जेल में। हालांकि अभी चुनाव में इन लोगों को Samajwadi Party ने अपना उम्मीदवार बनाया था, ये चुनाव लड़े और चुनाव जीते थे। इसके अलावा Nahid Hasan का Nahid Hasan की बात हुई थी। Nahid Hasan Samajwadi Party के विधायक रहे हैं कैराना की विधानसभा सीट से। कैराना से वो 2017 में जब भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश में एक लहर चली थी, उस समय भी अपनी सीट बचा पाने में वो कामयाब रहे थे। दरअसल 15 जनवरी 2022 को नाहिद को गिरफ्तार किया गया था। उस वक्त जब वो चुनाव से संबंधित अपने काम को लेकर के अपने कागजात और ये सब कंप्लीट करने के लिए कलेक्ट्रेट की ओर जा रहे थे तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। दो दिन पहले ही Samajwadi Party और राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन ने उनको अपना उम्मीदवार घोषित किया था। उसके बाद फिर Nahid Hasan के बारे में तमाम खबरें जो मीडिया में छपी थी। Nahid Hasan को गिरफ्तार करने के बाद उनकी बहन की एंट्री होती है चुनाव में, उनकी बहन ने पूरा चुनाव का जिम्मा संभाला और Nahid Hasan बहरहाल चुनाव जीतने में कामयाब रहे। वर्तमान समय में कैराना से विधायक हैं। मृगांका सिंह, हुकुम सिंह के मृगांका सिंह को हरा करके वो विधायक चुने गए हैं। जो मामला था वो आ, बताया जाता है कि 6 फरवरी 2021 का है। उसमें अमानत में खयानत का मामला इनके ऊपर दर्ज हुआ था। उसको लेकर के इनकी इनके साथ साथ इनकी माता जो है पूर्व सांसद रही तबस्सुम बेगम, और उनके साथ 40 लोगों पर ये गैंगस्टर एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया था और उसी में इनकी गिरफ्तारी हुई थी। इसके पहले इनका इनके नाम जो है Nahid Hasan का नाम 2016 में जो कैराना में दंगे हुए थे, जिसके बाद वहाँ पर हिंदू परिवारों के पलायन का आरोप लगा था, पलायन की बात होती है, जो अमित शाह ने भी जिस बात को उठाया था, वो उस कांड में भी इनका नाम सम्मिलित था। कुल 17 मुकदमे इनके ऊपर दर्ज हैं। बहरहाल इसके अलावा जो ये पूरा मामला शुरू हुआ, इस मुश्किलात की जो शुरुआत हुई उसकी बात करें तो आजम खान के ऊपर, आजम खान के जो करीबी हैं और रामपुर में Samajwadi Party के मीडिया प्रभारी हैं फसाहत अली खान उर्फ शानू उनका नाम है, उन्होंने सबसे पहले इस मुश्किलात की शुरुआत की। दरअसल फसाहत ने Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav पर यह आरोप लगाया कि वही नहीं चाहते हैं कि आजम खान बाहर आए, साथ ही साथ वो मुस्लिमों को पसंद नहीं करते। फसाद ने कहा कि मुख्यमंत्री Yogi Aditynath सही कहते हैं कि Akhilesh Yadav ही नहीं चाहते हैं कि आजम खान जेल से बाहर आ पाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है उनको मुसलमानों के कपड़ों से बदबू आती है। आ, उनको आगे उन्होंने बोलते हुए कहा कि Samajwadi Party और Akhilesh Yadav ये चाहते हैं कि अब्दुल्ला उनको वोट करे। अब्दुल्ला का मतलब यहाँ पर वो मुस्लिम समुदाय को लेकर के एक बात कर रहे थे, तो अब्दुल्ला ही Samajwadi Party को वोट करे, अब्दुल्ला ही जेल जाए, अब्दुल्ला ही सारे मामलों में सजा काटे, अब्दुल्ला की ही संपत्तियाँ कुर्क हों और जितना समाज और जो फ़ायदा है, जो मज़ा है वो वो Akhilesh Yadav को मिले, ये आरोप उन्होंने लगाया था। इसके पहले संभल से Samajwadi Party के नेता रहे सांसद शफीकुर बर्क रहमान ने भी आरोप लगाया था सपा पर इसी तरीके का। उन्होंने कहा था कि सब मुसलमानों के हित में काम केवल भाजपा ही नहीं करती बल्कि समाज Samajwadi Party भी मुसलमानों के हित में काम नहीं करती है। राष्ट्रीय लोकदल के पूर्व अध्यक्ष रहे मसूद अहमद ने भी इसी तरीके का आरोप Akhilesh Yadav पर लगाया था। उन्होंने Akhilesh Yadav को तानाशाह तक कह दिया था और साथ ही साथ बाद में उन्होंने पार्टी में टिकट बेचने के का आरोप लगाते हुए उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष के पद से अपना इस्तीफा दे दिया था। इसके अलावा Shivpal Singh Yadav पहले से ही उनके बारे में चर्चा चल रही है कि वो भारतीय जनता पार्टी में सम्मिलित होने की शामिल होने की तैयारी कर रहे हैं। उनके ये कहा जा रहा है कि वो जल्द ही भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाएंगे। अभी बीते 10 अप्रैल को उन्होंने ट्विटर पर जब अपनी कवर फोटो को बदला जिसमें उन्होंने लिखा कि हैं हैं तैयार हम, तब भी फिर ये कयास लगाए जाने लगे कि इसका मतलब ये लगभग जाना इनका तय हो चुका है। उसके कुछ दिन पूर्व ही Shivpal Singh Yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Aditynath और पूर्व डिप्टी सीएम डॉक्टर दिनेश शर्मा को ट्विटर पर फॉलो करना भी शुरू किया था। Shivpal Singh Yadav को भाजपा में जाने के कयासों को मजबूती इस बात से लेकर के मिलती है कि अभी जुलाई में राज्यसभा के चुनाव होने हैं। राज्यसभा के उत्तर प्रदेश में लगभग 11 सीटें खाली होंगी, जिसमें से ये माना जा रहा है कि 7 से 8 सीटें भारतीय जनता पार्टी को जीतना तय है। अब ये हो रहा है कि Shivpal Singh Yadav को भाजपा शामिल करा करके और उन्हें राज्यसभा भेजेगी और शिवपाल के बेटे Adity yadav को जसवंत नगर से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ा करके विधायक बनाएगी। अब देखना यह होगा कि इन बातों में ये जो चर्चाएं चल रही हैं वो कितना सच होती हैं। हालांकि Samajwadi Party के सहयोगी दल है महान दल, महान दल के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने इस इन सारे बातों को सिरे से खारिज कर दिया था। कल अखिलेश यादव से जब शिवपाल सिंह यादव के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कह दिया कि मुझे इस बारे में कोई जानकारी ही नहीं है, या अलग अलग जो बातें हैं उसके बारे में कह दिया जाता है। समय समय पर Samajwadi Party का एक धड़ा यह भी कहता है कि आखिर ये सारी बातें चुनाव के पहले क्यों नहीं हुई। बहरहाल इन सारी चीज़ों पर कब क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्यों नहीं हुई, ये अलग एक विषय हो सकता है। पर कुल मिलाकर यह है कि अगर शिवपाल सिंह यादव और आजम खान के बारे में चल रही चर्चाएं सही हैं तो Samajwadi Party और अखिलेश यादव की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। अब देखना होगा कि अखिलेश यादव इस पूरे मामले को कैसे हैंडल कर पाते हैं। आज के अंक में इतना ही। धन्यवाद। बने रहिए हमारे साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमें यूट्यूब पर, फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए। धन्यवाद।